हेलो दोस्तों, जान है तो जहान है। आपका स्वागत है Avyud academy द्वारा शुरू किए गए कोरोना वायरस और कोविड-19 के वीडियो सीरीज में। यह हमारा इस सीरीज का एक नया वीडियो है जिसमें हम आपको जो जानकारी देंगे वो इस पे देंगे कि कोरोना वायरस किस सतह पे या किसी वस्तु पर कितने समय तक जीवित रह सकता है। तो दोस्तों, बस आप हमें हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि आपको सबसे ऑथेंटिक और सटीक जानकारी मिल सके। साथ ही हम आपको ये बताना चाहेंगे कि इस सीरीज के सभी वीडियो का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप उसे देखना ना भूलें और उसका लाभ उठाएं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस बात की जानकारी लेते हैं कि कोरोना वायरस किस सतह पे या किसी वस्तु पर कितने समय जीवित रह सकता है। तो दोस्तों, इसका कोई निश्चित अनुमान नहीं है कि कोविड-19 वायरस किस सतह पर कितनी देर तक जीवित रह सकता है। ये वायरस भी अन्य कोरोना वायरसों की तरह ही होता है। जैसे कि हम अपने पिछले वीडियोस में आपको बता चुके हैं कि कोरोना वायरस का एक बहुत बड़ा परिवार है या समूह है, जिसका कि ये वर्तमान नोवल कोरोना वायरस भी एक सदस्य है। अध्ययनों से यह पता चला है, यानी रिसर्चर्स से यह पता चला है कि ये वायरस कुछ घंटों से कुछ दिनों तक बचा रह सकता है और ये अवधि सतह के आकार, प्रकार, तापमान एवं आर्द्रता पर निर्भर करती है। अगर आपको यह लगता है कि कोई जगह संक्रमित है तो उसे साधारण रोगाणुनाशक द्रव्य से यानी कि सैनिटाइजर से साफ कर देना चाहिए और स्वयं एवं औरों को सुरक्षित रखने में सहायता करनी चाहिए। अपने हाथों को अल्कोहल आधारित सैनिटाइजर या द्रव्यों से साफ करें और उन्हें साबुन और पानी से धोएं। अपनी आंख, मुंह और नाक को छूने से बचें। अगर आप किसी संक्रमित जगह पर जाते हैं तो अपने नाकों को ढकें, आंख पे चश्मा पहनें ताकि आपका बचाव हो सके और ऐसे जगहों पे जाने के बाद आकर आप अपना हाथ पानी साबुन से धोएं या अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर से साफ करें। दोस्तों, इस वीडियो का उद्देश्य दूषित सतह से आपके हाथों, चेहरे, मुंह और आंखों को संक्रमण को रोकने के लिए है। तो हमें उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। दोस्तों, जिन लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया प्लीज़ इसे लाइक करें अपने दोस्तों, रिश्तेदारों के साथ इसे शेयर करें ताकि उन्हें भी इसका लाभ हो सके। साथ ही अपने सवालों को कमेंट बॉक्स में लिख के भेजें ताकि हम आपको उस पर सबसे सटीक जानकारी दे सकें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारा इस सीरीज़ का लेटेस्ट वीडियो या सभी वीडियो लगातार मिलते रहें और आप उसका लाभ उठा सकें।